आप देख रहे हैं दखल न्यूज नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखल न्यूज दखल न्यूज में आज खास बातचीत के लिए हमारे साथ इस्टूडियो में मौजूद है पंडित अर्विंतिवारी जी पंडित आपका बहुत बहुत स्वागत है दखल न्यूज के सभी दर्शुकों को पंडित अर्विंतिवारी का बहुत बहुत नमश्कार करवा चौत सुहागिनों का उपास पती की लंबी आयू की कामना चांद की पूजा चौत माता की पूजा कैसे करें? क्या करें और क्या ना करें? राशी वाराज हम पंडेजी से बात करने वाले हैं पंडेजी से सबसे पहले हम जानेंगे कि करवा चौत क्यों मनाया जाता है देगी बड़ा सुंदर सा जैसा कि आप हम सभी नाम से जानते हैं करवा और चौत अर्थात कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की जो चतुरती है उसको हम करक चतुरती के नाम से जानते हैं और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि नाम करवा चर से प लेकिन एक ऐसी अद्बुत घटना घटी जिसके बास से इस ब्रत को उनके नाम से जाने लगा चुकि चतुर्थी का ब्रत था इसलिए इस ब्रत को करवा चौथ के नाम से मनाया जाने लगा छोटी सी कहानी सुना देता हूं आपका साथ भाईयों की एक बहन थी जिसका नाम था करवा और ये घटना सत्युग की बताई जाती कि सत्युग में ये घटना घटी थी साथ भाईयों की बहुत प्रीय बहन और बहुत छोटी सी बहन थी तो भाईयों ने उसकी बिवाः इस प्रकार से कराए कि जामा था याने उनका जो जमाई है वो उनके साथ ही रहा पहली बार चुकि चतुर्थी का ब्रत रख था लेकिन बहुत कोमल सी बहन थी उनकी और उस बहन की कोमलता की चलते वो भाई घबरागे कि ऐसा ना हो कि शाम तक इसको भोजन ना मिले और कहीं इसकी ब्रत्यू नहों जाए तो भाईयों ने घबराकर चुकि ये ब्रत चंद्र चांद का निर्मान करें इसको दिखा कर इसको भोजन करा लिए तो उन्होंने पीपल के नीचे पीछे अगनी को इस प्रकार से प्रज्वलिफ किया और सफेद रंग के कपड़े के पीछे उसको जलाया तक ही दूर से वो चंद्रमा का आकार दिखने लागा बहन को का कि दे सबसे चोटी वाली भावी जो कि बहुत पती ब्रता और बहुत ही पूजा पाठ करने वाली बिदूशी महिला थी उसने बार-बार कहा कि यह सब गलत है लेकिन करा दिया लेकिन उसकी साथों भावियों नहीं तोड़ा जैसे उस ब्रत का उसने तोड़ा तो सबसे पहला निवाला खाते से पती ब्योश हो गया पूरा भोजन करने के बाद वो म्रत्यु तुल्य अवस्था में लेक लिया तो वो चिलाने लगी उसी समय आकाश्वाणी होई क्योंकि हमारे त्रेता युग सत्यों को द्वापर य टिरा गालत हुआ उसको कैसे सुधारा जा सकता है तो आकाश्वाणी हुई आकाश्वाणी में बताये गया गये तुमने अपने पती के निमित्य जो ब्रत किया लेकिन तुम ने उसको तोल दिया वी चंदरमा नहीं निकलने वाला है तो बहुत बिलाब किया लिकि तब तक पती की ब्रती हो चुपी थे, फिर उसने अपने पती को जिंदा रखने के लिए सुई जैसी घांस पती के शरीर पर हो गाई, ताकि उसका अमरत रूपी रस उसके शरीर में जा सके, और वो घांस इतनी बड़ी होती गई, आपने देखा होगा करवे में दो डंडियों का इस् सीखें लगाई जाती है, तो वो सीख उसी परकार की सुई के घांस की सीखें हुआ करवा थी उसने हर संकट शोथ को ये ब्रत किया, और जब कार्तिक मास का कृष्णपक शाया, तो उसने एक बार पुना पूरे विधी पूरबार इस ब्रत को गिया, लेकिन तब भी उसका जीवित नहीं हुआ है, बांस की डंडी जो है, वो काफी बढ़ गई जो आप देखती होंगे, बड़ी बड़ी सीखें लगाई जाती है, तो जब वो डंडी बड़ी हुए और सारी कुछ हुई लेकिन पती फिर भी जीवित नहीं हुआ है, तो वो बहुत रोई और उसने क चड़को, और वो चड़के काम हर भावी करेगे, तो जिसको आज के दौर में हम करवा लेना या थावी बदलना कहते हैं, तो यह वो ही चीज है, तो उन्होंने चीटा देने की कोशिश करी, छेव भावियों ने दिया, करवा उनसे लेती, चीटा मारती लेकिन कुछ नहीं अपने जामाता के शिरी मुख में ढाला, तब जाके वो जिवित हुआ, तो आप देखी, यह इसको करवा के द्वारा किया गया था, इसलिए इसको करवा चोथी यह पूरी घटना चतूर्थी को घटी थी, इसलिए इस ब्रत को करवा चोथ कहा जाता है, तो जो छोटे-छो इसको करवा बदलना या थाली बदलने की पूजा की जाती है, तो क्या मुख्य सामगरी है, जो हमें इस्तिमाल करने चाहिए करवा चोथ की पूजा में, तो क्या मुख्य सामगरी है, जो हमें इस्तिमाल करने चाहिए करवा चोथ की पूजा में, तो क्या मुख्य सामगरी ह यह प्रथा चुकि पंजाब में प्रारम हुई और इस प्रथा को देखा गया रमजान के उससे जोड़ के लिखा गया कर अब भूपती है चुकि उस राके में रमजान का तियोहार भी मनाया जाता था और सूर अधय से पहले कुछ खाने की परंपरा थे थिया आप तीजड़ी तेह लें बहुत भूभारने की परंपरा थे नेरे whamuham प्रंपरा पेदा हूہी तो सर्गी करने की परंपरा सरगी का तातपर यह होता है कि सुबह प्राता काल सूर्य उदय से पहले है आप कुछ खा सकते हो क्योंकि वहां उन दिरों में वहां पर ठंड बहुत पढ़ती है जो उत्तर का इलागा है जहां इस सरगी की परंपरा होई वहां ठंड बहुत पढ़ती है थंड से बचने के लिए आपके शरीर में कुछ ऐसा अन सूखा मेबा ठाइप मे खाने की प्रथा थी कि आप सूखा मेबा या प्फल आप खालो ताकि दिन भर शरीर में उर्जा बनी रहे है क्योंकि दिन भर काम करना प्रता था था चुछी सारा काम महिला हैं करती तो उसके सर्गी की परंपरा हुई आज वो सर्गी पूरे भारत में और ना केवल भारत के बाहर है अचा इसको फैलाने में जो सबसे बड़ी भूमिका है वो यश्योपडा की है उनकी हार फिल्म ये बात तो सही है कि कर्वा चौद्का तिहौर परंपरा तो है ही हमारे हां सुखा इ पूजा ने संसितुरी अपने पती वरत रखते है लेकिन पिंचो में जिस तरीके से दिखाया जाता तो दिखाता है तो वो एक्रेक्शन बन गया है लोगों के लिए थाली की बात हुई थाली близommes कों घुछान की लिए sande में जभारिय शॉद्फ है जिसाम को अहने आगता अब कुछ लोगों ने फिक्स कर लिया कि हम चार बजे करेंगे कुछ ने साड़े चार कर लिया तेकिन यथार्त में वो जो समय है वो शाम का है कि जिस सूर्य डूबगर होता है कि चंद्रमा के आगमन के समय होता है उस समय को दोड़ से तो पेच रहा है इस सच की वह बनी, जेसा निकली है उसमें आपने देखा होगा कि चंदरमा दिखाने के लिए उन्हों ने सफेद वस्तर का इस्तिमाल किया तो पहले के जमाने में यह परंपरा थी और चौथ का चंदरमा के बारे में यह मानेता है कि जब भी आप उसको नंगी आँखों से देखोगे तो आपके उपर आरोप प उन्होंने बहुत देखा था जीवन भर आरोप प्रत्यारोप में रहे और अंतोध गत्वा उन्होंने फिर पूजा करी उसके बाद आरोप से मुक्त हुए तो चौथ का चंदरमा जब निकलता है तो उसको नंगी आँखों से नहीं देखा जाता प्राचीन काल में परंपर चलनी का अखार भी कोल होता है तो उसको यू करके तिर्शे मुझ से देखा जाता है उसको सीधा कभी भी नहीं देखा जाता लेकिन आप तो महिलाएं उसको उसी में से देखती है उसमें से केबल उसकी जलक देखी जाती है और फिर उसको यू करके आप अपने पती के शरी मुक्य सामने लेकर आती है, तो यह उसकी परंपरा है, बने आप यह नहीं कि बिल्कुर सीधा उसको देख रहे हो आप, चौथ के चान का दर्शन, ना तो इस्त्री ना पुरुष, कोई भी नहीं कर सकता, और वो आपके उपर आरोप प्रत्यारोप बहुत तेजी से पढ़ात है, इसलिए बचना चाहिए, यह बात तो पूजा की हुई, लेकिन इस्त्री की जो राशी है, कैसे पूजा करे कि पती के लिए वो शुब हो, तो बात शुरुवात अपन पहली राशी से करते हैं, मेश राशी, बिल्कुल मैं मेश राशी की बात कर लेता हूँ, राशी व्रिषक बंगल मजकर, का बूजा राशी केक्षि this time, मेश राशी की जो अधिकन दत्ंदा होगा रहा है, अदि च्ठवाऻ को मेश मेश राशी की महिलाओंगा। 사고 मेश राशी की महिलाओं को इस बार लाल रंगी डिक्ता के लेता है। इनिना चाहिए, आप पीले रंग की कर आंट कूछिए को आप आप राषि को आपाष राओंगे लारण का रंगि भेन के схож़ा महिनूं को लाल रंकि साडी पेनके करले. व रिशराषी का करने हैं ब्रशराराशी को नारियल चाडानारा चाहिए चूकि आप करवा चौछुत के दिन तो ब्रशव राशिवाले कौन से रंकी साड़ी पहने जो पती को शुब भी लगे और अच्छी भी लगे? मैं आपको बताऊं कि उनको साडी की बजाए आज एक नारियल का प्रयोग करना चाहिए आज उनको एक श्रीफल जो है को मा पार्वती को चड़ाना चाहिए श्रीफल चड़ाने से आपके द्वारा जो की गई पूजा है वो सफल हो जाएगा रंग कौन सा शुब रहेगा बने शुब रंग उनको गोल्डन कलर का इस्तमाज का राशी मिथुन राशी की बात की चाहिए तो इस तरी को कौन से रंग की कपड़े पहनने चाहिए और किस तरीके से अपने पती के लिए पूजा करें कि वो शुब होगा तरीके मैं उसमें दो सला दूँगा एक तो उनको महली जरू लगाना चाहिए जो कि वो कन्या राशी जी है महली अपने हातों में हाला कि सभी सुहागन महिलाएं लगाती है लेकिन वो महली लगाए और साथ-साथ हरी रंग की जो चूडिया है वो अपनी कलाई में ज़रू करक राशी जातक है जातक जातक जो महिलाएं उनको अज तो सेंट का प्रियोक करना चाहिए सुगंडी रव्य जो है उनको बहुत खुबसूरत सा सेंट लगाएं ताकि उनके जो पार्टनर है और जो आज भगवान के स्वरूप में अपने पती देव को पुझ रही है तो प्रती आकर्शन जो है आकर्शन भी बड़े और पती के आयू भी बड़े है तो सिंग राशी जातकों को आज भूरे रंग की साड़ी और भूरे रंग का कुछ भी सामान पूजा पाठ सामगरी में रखना चाहिए जाहें तो भूरे रंग के लाउस या पेटिकोट या पूजा परीओ देखना चाहिए अपी तो आज पूजा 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 वोजा पान का प्रियुग जरूर पीड़ा आज जाता आज भूरे पान का बीड़ा अपने पती के हातों से जरूर ना राशी के भाइड ब्रिश्चिक राशी के लोगे? ब्रिश्चिक राशी के महिलाओं को आज विशुद लाल रंग का चटक रंग उनको इस्तमाल करना चाहिए उसी रंग की इतने चूडिया पैने उसी रंग की सारी पैने और उसी रंग की सारे वस्त्र को धरन करना धनु राशी की महिला है? मकर राशी की महिलाएं उनको राहु को भी प्रसंद करना चाहिए तो बहुत सुंदर सा आखों के नीचे काजल भी लगाना चाहिए तो आज आप काजल लगाएं काजल लगा के खुबसूरत भी दिखेंगी और पती की आयू भी पड़ेगी कुम राशी की महिलाओं को आज सफेद रंगी मिठाई अपने पती को अवशे खिलाना चाहिए चुकि श्वेद रंगी मिठाई आज रोणी नक्षत्र में शंदर्मा है तो जब अपने पती को खि करना चाहिए और समय ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे और फिर आगे बताएंगे कि पती की राशी में पती क्या करें तंगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ता जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों त राजजीती से कूटनीती ता दखन न्यूज आपके हट नूज आपके हट ब्रिक के बाद आपका स्वागत है अब जानेंगे पंडेजी से कि किस राशी के पुरुष अपनी पत्नी का वरत खुलवाने के लिए कौन सी मिठाई खिलाएं और उपहार में क्या दे उपहार की ब बात करेंगे कि मेश राशी के पुरुषों को अपनी पत्नी को क्या उपहार देना चाहिए और क्या खिलाकर उनका उपवास खुलवाना चाहिए शुरुवात कर लेते हैं सबसे पहले मेश राशी से यदि मेश राशी के पति हैं तो वो अपनी पत्नी को क्या उपहार दे जात्कों को अपनी पत्नी को आज उपहर में सबसे पहले तो कोई सुगंधित चीज देना चाहिए, उनको सेंट हमेशा देना चाहिए, क्युकि मेश राशी वाले जात्कों में एग्रेशन बहुत होता, मंगल की प्रधानता बहुत होती है, पत्नी कई मामलों में उनसे बहु प्रशव राशी के पती, क्या उपहाद ब्रशव राशी वाले पती बड़े भोले होते है, बैल राशी होती है, समझ नहीं पाता, वो एक ही दिशा में आगे बढता है, तो उनको अपनी पती को आज सुन्दा सी कोई साडी देना चाहिए, क्योंकि साडी या वस्त्र से महि ब्रशव राशी वाले जातक जो भी रंग की साडी हो, खास तो उसे लाल रंग हो, पीला रंग हो, हरा रंग हो, पिंक हो, इस रंग के यदि वो खप्ड़े देते हैं, तो उनकी पत्नी उनसे अवश्व पत्नी की खिला देना है, मिठाई पत्नी की खिला देना है, मिठाई नो वह एक मातर चाहिए, पत्नी को प्रसंद करना है, तो सबसे पहले उनको कोई भी सोने चान्ली को उपार देता है। क्युक्त मुझे लगता है कि महिलाओं को सबसे ज्यादा प्रसंद आप प्रसंद सबसे होता है, जो आच्छा लगे, वह दान करना है। करग राशी में इस समय गुरू का गोचर बहुत शुब चल रहा है तो कोई भी पीली चीर उनको आज अपने पार्टनर को आवश्यदान करना चाहिए और तीले रंग की ही मिठाई उनको खिला देना चाहिए ताकि उनका भी गुरू मजबूत हो और दोनों के बीच में प्रे ही जरूर खिलाना चाहिए और कोई सफीद रंग गोल्डन कलर की कोई ऐसी चीर जिसमें पर्स हो या सेंडल हो इस तरह की कोई चीर क्योंकि राहू हमेशा पैरों में बास करता है तो आप चलने से संबंदित कोई चीर जदी देते हैं तो पती अधी उस चीर को पैन कर चलें बर्दमान में उसका राशी स्वामी भी गड़बडाया हुआ है तो आज आप हरे रंग की कोई चीज दे दे अपनी पतनी को कोशिश करें कि हरे रंग की साड़ी हरे रंग की चूडियां हरे रंग की कोई भी सुन्दर सी चीज आप अपनी पतनी को अवशी गिप्ट में द बृष्चिक राशी दें राशी है, गाले के ते बृष्चिक राशी है, तो तो आप आपना आपना अपनी पत्न को सौंधरिय प्रशाधन की तामकरिवाइज भी राशी जैसे मेरा इत्र डाले की बालों कार रीच वाले करें जो डिबबा होता है, मुझे रखता है वो पूरी एक मेकप किट दे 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 तो पत्मी जादा खुश हो जाएंगे बेहद खुश हो जाएंगे धनुराशी वाले क्या करें धनुराशी वाले जात को गुरु के स्वामित वाली है तो लेखन पढ़न से जोड़ा हुआ जैसे आज का लेप टॉप है, कब्यूटर है इस तरह की कोई चीज जरूर अपनी पत्नी को देना चाहिए या किताबों का आउप भार भी दे सकते है धार्मिक किताबों का आज रशलन है ग्रंथ है जो भी अच्छा लगी यदि उनकी पत्नी पढ़ने लिखने वाली है तो देना चाहिए यदि उनको नहीं है उस तरह का कोई विचार मन में नहीं है तो आप उनको एक पीली साड़ी जरूगा आपको दिना चाहिए पंड़ी मकर राशी वाले क्या करें मकर राशी वाले बहुत दुखित हैं कुछ समझ में नहीं आ रहा है मकर राशी वाले जातों को क्या करें ना तो काम चल रहा है ना धंदा चल रहा है कहीं भी नहीं चल रहा है तो देने से आपकी पत्नी अवश्च पसंदे हैं कुम राशी वाले कैसे खुश करें अपनी पत्नी कुम राशी बहुत शांदा राशी चलता है इस समय कुम राशी वाले जात्मों के पास कोई कमी नहीं है तो आप उपहार में जो है उनको बरिया साडी और सौंदर या द्रभ जरूर आप उनको प्रतान करें मुझा लगता है आपसे बहुत प्रसंदे है मीन राशी मीन राशी मीन राशी इस समय बहुत कुबसूरत है और गुरू के स्वामित वाली राशी है तो इनको वस्त्र देना चाहिए मीन राशी वाले जात्मों को खास्तोर से यह आपकी पत्मी वहन चलाती है तो आज एक वाहन जरू देना चाहिए वाहन देने के आप में चमता ना हो तो आप उनको कुछ मीठा जरूर खिलाएगे तो आप उनको कुछ मीठा खिलाएगे जिसमें बहुत सुंदर सुंदर सी मिठाईया है उसका एक बड़िया गिफ्ट बनवा कि आप अपने पत्नी को में उनको वस-त्र भी उपार के सुरूक करने आपके पत्नी आपसे बहुत पसंदर से पत्नी को ऑलर गिफ्ट का तियो आज बढ़ जाए और में पकाई कर चाहिए पत्ने की राशी क्या है और वह क सैंपने ुपाई बता बिचां करें और पत्नी को पतिट ilंको यह जो कैस तो किसको दान करना चाहिए और क्या सामगेव रचानघ चूहाग है साडी 2800 शाड़ान है norma MANCAS κιदूर है NEIL KOSHण ITR mająर हां prawd जिसको हम आलता भी कहते है तो इस सारी ऑर रचाहिते हैं वह तो आप किसी मंदिर की पंडिताइन जी को दे दे दे, वैसे प्रथा यह है कि आप आज के दिन इसारी चीदी दोबिन को देना चाहिए, दोबिन के पास सौहाकस जाता है, लेकिन आप कोई वैसा बचाने ना उस तरह का काम होता है, तो आप बहता है कि मंदिर में ही देखार और कोई बड़ा बुजूर्ग आपका हो, यदि आपकी सास हो तो आप उनको भी दे सकते हैं, यदि वो सौहागन है तो और वो यदि लेने से इंकार ना करें, उनको ज़रू देना चाहिए, दोबिन को आपने कहा, कि दोबिन को देना चाहिए, इसके पीछे क्या कार देख दोबिन का काम होता है, मैल को साफ करना है, समाज का सारा मैल साफ करने का काम करती है, कपड़े दोती है, बतन होती है, हर तरह की गंदगी को साफ करती है, और ऐसा हम आना जाता है कि जो गंदगी को साफ करता है, वो जीवन की हर परिशानी को दूद करता है, और उसका आशि आशिरवाद जो है, हमारे समाज में ये परंपरा बनाई कि कोई उचा नहीं है और कोई नीचा नहीं है, तो आपको वो सदा सुहागन होने का पूरा बर्दान मिलता है और वो हमीशा पलेट होना है। आशिरवाद से आप व्रत रखें, करवा चौत का व्रत आपके रिशुभ हो, पती की लंबी आयू हो, ऐसे ही कुछ खास कारिकरम के साथ हम आपके साथ फिर हाजिर होंगे, आप देखते रहें तक हलें। आपके लिए आपके लिए आपके लिए